नमस्कार दोस्तों, मैं रोहन शर्मा हाजिर हूं आप सभी के सामने आपके अपने चैनल Jyotish & Vastu में। कैसे हैं आप सभी दोस्तों? 2019 खत्म होने वाला है और 2020 बहुत ही जल्द शुरू होने वाला है। मैं उम्मीद करता हूं कि जिस तरह से 2019 आपका अच्छा गया हो, उससे 10 गुना ज़्यादा आपका 2020 अच्छा जाए। 2020 आपकी राशि के लिए किस प्रकार से जाएगा और कैसा रहेगा 2020 आपके लिए, ये मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। आपकी राशि से संबंधित तीन वीडियो मैंने बनाए हैं। पहला वीडियो आपको मैंने Career & Finance पर बना के दिया है, दूसरा वीडियो आपके हेल्थ के लिए बना के दिया है कि 2020 में आपका हेल्थ कैसा रहेगा, और तीसरा video love relationship, marital relationship में आपके किस प्रकार से 2020 का साल जाएगा, ये मैंने आपको बताया है। तो अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं और आपको बाकी दो वीडियो भी देख रहे हैं तो आप मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाके अपने वीडियो को ढूंढ सकते हैं और आप वहां से देख सकते हैं। अदरवाइज नोटिफिकेशन पे भी यहां पर आपको वीडियो के नोटिफिकेशन आएंगे और वीडियो खत्म होने के बाद भी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा, वहां से भी आप आराम से वीडियो को देख सकते हैं। तो आइए दोस्तों बात करते हैं सिंह राशि के लिए 2020 का राशिफल किस प्रकार से रहेगा। Career और Finance के पॉइंट ऑफ व्यू से सिंह राशि वाले जातक जो हैं वो 2020 में क्या कमाल यहां पर दिखा सकते हैं और किस प्रकार से अपने 2020 को Career और Finance के पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छा यहां पर वो बना सकते हैं। तो इस साल जो 2020 का जो साल है ये कहीं ना कहीं सिंह, सिंह राशि वालों के लिए मिक्स रिजल्ट्स देने वाला रहेगा। कहीं ना कहीं आ, कुछ अच्छी पॉजिटिव चीज़ें इन्हें देखने को ज़रूर मिलेगी। यहाँ पर आ, जो इनकी एक पॉजिटिविटी है, जो एक ऊर्जा है, वो यहाँ पर काफ़ी अच्छी है। आ, कर सकते हैं अपने अपने काम को बहुत अच्छे डायरेक्शन में यहाँ पर मोड़ सकते हैं और अपने कर्म के आधार पर इन्हें सफलताएं मिलना निश्चित है। सेकेंड चीज़, एक बहुत बड़ी चीज़ यहाँ पर मैं आपको बताऊंगा कि बहुत ज़्यादा चीज़ों में अपना ध्यान केंद्रित ना करें, आ, दो तीन नाव में सवार होकर काम ना करें, वहां पर आपको थोड़ा सा नुकसान होगा। पर देखा जाए तो 2019 के कंपैरिजन में 2020 आपके लिए अच्छा जाने वाला है। आपको एक काम पर फोकस करना है, फोकस रह के अगर आप काम करते हैं तो डेफिनेटली आपके लिए बहुत अच्छा यहाँ पर साल रहेगा। 2020 में शुरुआत का समय बात करें, जनवरी, फरवरी और मार्च का जो टाइम रहेगा ये आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। कहीं ना कहीं कुछ नई अपॉर्चुनिटीज़ आपको यहाँ पर मिल सकती है, नए लोगों से संबंध आपके यहाँ पर बन सकते हैं। और अगर आप जॉब में चेंजेस चाहते हैं, जॉब में चेंज करना चाहते हैं, तो डेफिनेटली आपको यहाँ पर कहीं ना कहीं एक अच्छा सपोर्ट यहाँ पर मिल सकता है। 24 जनवरी 2020 को शनि आपके छठे घर में प्रवेश करेंगे और छठे घर में प्रवेश करते ही यहीं, यहाँ पर आपको पदोन्नति, प्रमोशन के चांसेस जो हैं वो आपके लिए बहुत ज़्यादा यहाँ पर अच्छे हो जाएंगे। तो स्टार्टिंग का जो टाइम है, जनवरी टू अप्रैल का जो टाइम है वो आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, मई टू सितंबर का जो विंडो है यहाँ पर, यहाँ पर आपको थोड़ा सा ध्यान देने की जरूरत है, थोड़ा सा सावधानी रखने की जरूरत है। जल्दबाजी में कोई काम ना करें, जल्दबाजी में नौकरी छोड़ने के डिसीजंस ना लें, नौकरी चेंज करने के डिसीजंस ना लें। यहाँ पर आपको तो थोड़ा सा फायदा जरूर रहेगा। छोटी मोटी परेशानियां यहाँ पर आपको मिलती रहेगी और स्ट्रेस आपको यहाँ पर जरूर मिलेगा।
आपको पेशेंस के साथ काम करना है, अपने कॉन्फिडेंस को बना के रखना है। कॉन्फिडेंस को ओवर कॉन्फिडेंस में ना कन्वर्ट होने दें, नहीं तो आपको यहाँ पर नुकसान जरूर मिलेगा। तो 2020 में मई से लेकर सितंबर तक का जो समय है, यहाँ पर आपको थोड़ा सा ज्यादा ध्यान रखना है। वर्कलोड मिले, परेशान मत होइए, आराम से पेशेंस के साथ काम करिएगा, आपको फायदा मिलेगा और बहुत ज्यादा फायदा मिलेगा। नुकसान के चांसेस आप यहाँ पर अपने कम कर सकते हैं। अननेसेसरी आर्ग्यूमेंट्स में बिल्कुल ना उलझें, खासकर अपने सीनियर से अननेसेसरी अगर आर्ग्यूमेंट आप करते हैं तो उसका खामियाजा आपको यहाँ पर भुगतना पड़ेगा। तो 2020 में करियर के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो ये जो टाइम है मई टू सितंबर का टाइम जो है, ये आपको थोड़ा सा सावधानी रखनी है। उसके बाद का टाइम आपके लिए बहुत अच्छा है, कोई दिक्कत वाली बात यहाँ पर नहीं है। तो अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर वापस यहाँ पर आपके लिए काफ़ी अच्छे हैं। कोई बड़ा डिसीजन आप यहाँ पर अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर में ले सकते हैं, अपने काम को नए तरह से स्टार्ट कर सकते हैं, नए सिरे से आप अगर काम बढ़ाना चाहते हैं, एक्सपैंड करना चाहते हैं या कोई नए बिजनेस में हाथ डालना चाहते हैं, तो ये समय आपके लिए बहुत ज़्यादा अनुकूल और बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो करियर और बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से जो है सिंह राशि वालों के लिए 2020 का साल जो है वो मिक्स्ड रहेगा। शुरुआत के और अंत के महीने अच्छे और मिड का जो टाइम रहेगा वो थोड़ा सा अप्स एंड डाउन्स वाला यहाँ पर रहेगा। फाइनेंस की अगर बात करूं मैं 2020 में सिंह राशि वालों के लिए फाइनेंशियल सिचुएशन किस प्रकार से रहेगी, तो जहां आप एक और बहुत ज़्यादा अर्न कर रहे हैं, वहीं और दूसरी तरफ जाने का रास्ता भी आपका कहीं ना कहीं खुला हुआ है। मतलब कि एक्सपेंसेस और प्रॉफिट साथ का साथ हो रहा है, तो प्रॉफिट और लॉस कहीं ना कहीं आपको बराबर यहां पर देखने को मिलेगा। और कहीं ना कहीं इस वर्ष आप देखिएगा कि आपको जो है अपना बैंक बैलेंस बना के रखना पड़ेगा, सेविंग्स करने में थोड़ी सी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, तो उस कारण से आप भी आपको थोड़ा सा परेशानी यहाँ पर अनुभव करेंगे। बजट बना के चलेंगे, अपना प्रॉपर लिस्ट बना के चलेंगे खर्चे की और कहाँ कहाँ कितना एक्सपेंड करना है, कितना ज़रूरी एक्सपेंडिचर आपको करना है, इस चीज़ की अगर आपको प्रॉपर जानकारी रहेगी तो आप कहीं ना कहीं अपने लॉसेस को रिकवर यहाँ पर अच्छे से कर पाएंगे। वर्ष का शुरुआत का टाइम जो रहेगा जनवरी, फरवरी, मार्च में, क्योंकि इनकम अच्छी रहेगी तो डेफिनेटली प्लान अच्छे बनेंगे, प्लान अच्छे बनेंगे तो एग्जीक्यूशन अच्छा होगा। तो मेक श्योर कि बहुत ज़्यादा हैवी या बहुत ज़्यादा लॉसेज वाले चांस प्लान्स आप ना बनाएं। इसके बाद मिड में भी मैं देख पा रहा हूं कि जून जुलाई का जो समय रहेगा वहां पर भी आप कहीं ना कहीं जाने की प्लानिंग, ट्रैवलिंग प्लानिंग अपॉर्चुनिटी आप यहां पर कर सकते हैं। और साथ ही साथ नवंबर के महीने में भी आप फैमिली के साथ कहीं टाइम स्पेंड करने की यहाँ पर कोशिश कर सकते हैं। तो ओवरऑल देखा जाए तो फाइनेंशियल कंडीशन जो है यहाँ पर आपकी मिक्स रहेगी। स्टार्टिंग का टाइम अच्छा, मिड का टाइम खराब, एंड का टाइम वापस यहाँ पे अच्छा रहेगा।
लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट प्लान ना करें। लॉन्ग टर्म निवेश कहीं पर अगर आप पैसे करते हैं तो वहां पर आपको थोड़ा सा सोच के चलना पड़ेगा, बहुत ज्यादा यहां पर आप मेहनत ना करें। कहीं अगर आपका पैसा रुका हुआ है और पैसा बहुत टाइम से नहीं आया है तो ये वो समय रहेगा जब आपका रुका हुआ पैसा, रुका हुआ धन भी यहां पर आने की संभावनाएं बहुत ज्यादा बनेगी। राहु की पोजीशन आपके ग्यारहवें भाव में है, लाभ स्थान में राहु बैठे हुए हैं, तो कहीं ना कहीं पैसों से आपको लाभ जरूर दिलाएंगे और पैसों से आपको प्रॉफिट जरूर कराएंगे। तो कहीं ना कहीं धन के अवसर जरूर आते रहेंगे, इनकम के सोर्सेज बहुत ज्यादा रहेंगे, पर क्योंकि जो कि आपको लगेगा कि इनकम अच्छी हो रही है तो खर्चा भी अच्छा किया जाए, वहां पर हाथ थोड़ा टाइट रखें तो आप सेविंग्स थोड़ी सी अच्छी कर सकते हैं और अपनी फाइनेंशियल कंडीशन को थोड़ा सा और अच्छा यहाँ पर आप कन्वर्ट कर सकते हैं। तो सिंह राशि वालों के लिए ओवरऑल क्या रहेगा, फाइनेंशियल कंडीशंस बहुत अच्छी रहेगी, करियर पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छा है, बिजनेस पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छा है। मिड ऑफ द ईयर आपको थोड़ा सा संभल के चलना है। अगर आप वो टाइम थोड़ा सा संभाल देते हैं तो आप अपने साल का अंत भी बहुत अच्छा खत्म करेंगे और साल की शुरुआत आपके लिए बहुत ज्यादा अच्छी होने वाली है। तो ओवरऑल देखा जाए तो 2020 का जो साल है वो सिंह राशि वालों के लिए बहुत अच्छा जाने वाला है। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं जो जानकारी मैंने आपको इस वीडियो में दी है ये आपको काफी मदद करेगी और 2020 का साल आपका बहुत अच्छा जाएगा और आप अब अपने 2020 के साल को बहुत ईजीली प्लान कर सकते हैं कि किस तरह से आपको 2020 का साल अच्छा निकालना है। इसी के साथ दोस्तों अगर आपको और भी वीडियो देखने हैं, मैं ऑलरेडी बता चुका हूं, आप प्लेलिस्ट में जाके अपने राशि से संबंधित बाकी दो वीडियो भी यहां पर देख सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको अपने बारे में और भी जानकारी चाहिए या आपका 2020 का साल किस प्रकार से जाएगा आपकी कुंडली के हिसाब से, अगर आप ये जानना चाहते हैं तो आप इसके लिए मुझसे कंसल्ट कर सकते हैं। आप मुझे व्हाट्सएप पे कॉल कर सकते हैं, फेसबुक पे मैसेज कर सकते हैं, व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं, डायरेक्ट कॉल कर सकते हैं और आप मुझे यूट्यूब पर भी मैसेज कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा कि आपकी हर संभव मदद कर सकूं। और फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाएं ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग अपना 2020 यहां पर अच्छे से अच्छा मना पाएं। धन्यवाद।